आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम Facebook का यूज करके अपने बिजनेस को, अपनी सर्विसेज को, अपने प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं सिर्फ और सिर्फ बात करूंगी ऑर्गेनिक तरीकों की, यानी एकदम जो फ्री वाले तरीके हैं, without paying anything to the Facebook, बिना Facebook एड्स चलाए कैसे आप अपने बिजनेस को प्रमोट करेंगे उसकी हम बात करेंगे। तो देखिए, Facebook है दुनिया का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला Social Media platform और करंटली मैं बात करूं तो अप्रॉक्सीमेटली 3 बिलियन एक्टिव यूजर्स हैं Facebook पर। तो इतनी ज़्यादा ऑडियंस के बीच अपनी टारगेट ऑडियंस को ढूंढना और उन तक अपना बिजनेस पहुंचाना, अपने प्रोडक्ट्स पहुंचाना, सर्विसेज पहुंचाना थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है, but with the right strategy आप Facebook का बेस्ट यूटिलाइजेशन कर सकते हो। तो देखिए, सबसे पहला जो स्टेप है वो है कि आपको एक Facebook पेज बनाना है। देखिए, Facebook पर आपका अकाउंट तो होगा ही, नहीं है तो बना लीजिए। Facebook पर आपकी प्रोफाइल तो होगी जिससे आप अपने फ्रेंड्स फैमिली को कनेक्ट करते हो, कुछ भी अपने कहीं भी घूमने गए तो उसके पोस्ट डालते हो, खुद की पिक्चर्स डालते हो, तो उसे हम कहते हैं आपकी Facebook प्रोफाइल या फिर Facebook पर अकाउंट। लेकिन Facebook पेज मेनली यूज होता है किसी भी चीज को एक लार्ज ऑडियंस के साथ कनेक्ट होने के लिए। प्रोफेशनली जब आप यूज करना चाहते हैं Facebook को तो उसके लिए हम Facebook पेज बनाते हैं। तो सबसे पहला आपको काम करना है कि एक बिजनेस पेज आपको बनाना है अपने बिजनेस से के नाम से, या फिर आप जो भी प्रोडक्ट्स वगैरह आप सेल कर रहे हैं, एफिलिएटेड मार्केटिंग अगर आप कर रहे हैं तो कुछ आप रिलेटेड कुछ ऐसा कमर्शियल नाम उसका रख सकते हैं, जैसे X Y Z accessories, X Y Z tips, कुछ इस तरह से आप रख सकते हैं। तो एक Facebook पेज बनाएंगे। आप Facebook पेज कैसे बनाना है नहीं पता तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से प्लेलिस्ट का लिंक उठा लो, सारी वीडियोस देखो, एक भी वीडियो मिस मत करना। तो वहां पर हमने कंप्लीटली एकदम डिटेल में सीखा है Facebook को, पेज बनाने से लेकर सारी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स, तो जरूर उसको देखिएगा। तो Facebook पेज आपको सबसे पहले बनाना है। So guys, I hope you are enjoying the video. लेकिन इससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप Digital Marketing की इस डायनेमिक फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं या अपने करियर को और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो अभी ज्वाइन करें WsCube Tech का online and offline practical digital marketing advanced batch. इन बैचेस में आप सीखेंगे professional, practical and advanced digital marketing with a valid certification जो कि ऑल ओवर इंडिया में वैलिड है। इन बैचेस में आपको मिलेंगी live classes with industry experts, इसी के साथ साथ काफी सारे पेड टूल्स का एक्सेस भी, आपकी क्लासेस की रिकॉर्डिंग्स, उसी के साथ doubt sessions and many more things. तो अगर आप ये बैचेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको फॉर्म का लिंक मिल जाएगा, जल्दी से फॉर्म फिल कीजिए और हमारी टीम आपसे बहुत ही जल्दी कनेक्ट करेगी। चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं।
दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है कि उस Facebook पेज को ऑप्टिमाइज करना है। Facebook पेज को ऑप्टिमाइज करने का मतलब कि राइट कीवर्ड्स यूज़ करके, सही उसमें सेटिंग्स करके, ज़्यादा से ज़्यादा जो आपकी सेटिंग्स हैं वो पब्लिक होनी चाहिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारा जो अकाउंट है वो पहुंच पाए। उसी के साथ ही अपने पेज का एक परफेक्ट डिस्क्रिप्शन आपको लिखना है, अपने पेज की डिटेल्स आपको डालनी है, कैटलॉग में अपनी सर्विसेज, अपने प्रोडक्ट्स आपको ऐड करना है। अगर ये भी आप जानना चाहते हैं कि कैसे करें तो again you know what to do, description box से प्लेलिस्ट का लिंक उठा लो और वीडियो देखो। एक पर्टिकुलर आपको वीडियो मिल जाएगी कि कैसे ऐड करें कैटलॉग में अपनी सर्विसेज या प्रोडक्ट्स, तो वो आप वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद में अब मेन काम आता है कंटेंट पोस्ट करने का। लेकिन कंटेंट पोस्ट करने से पहले हमें ये आइडेंटिफाई करना होता है कि हमारी टारगेट ऑडियंस कौन सी है जिसको हम टारगेट करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आप एक मेकअप आर्टिस्ट हैं कि कितने एज से लेकर कितने एज तक की जो विमेन हैं या फिर जो लेडीज हैं उनको आपको टारगेट करना है, तो वो आपकी टारगेट ऑडियंस हो गई। तो वो जो लोग हैं वो और किन पेजेस में इंटरेस्टेड हैं उन पेजेस पर जाकर देखिए कि क्या कंटेंट पोस्ट हो रहा है, किस पर रिएक्शन ज़्यादा आ रहे हैं। आपको अपनी टारगेट ऑडियंस को पता लगाने के बाद में आपको ये भी पता लगाना है कि वो जो आपकी टारगेट ऑडियंस है वो किस तरह का कंटेंट कंज्यूम कर रही है, यानी किस तरह का कंटेंट बहुत ज़्यादा चल रहा है सोशल मीडिया पर। अब इसके लिए आप इंस्टाग्राम का भी यूज़ कर सकते हैं, Facebook का भी यूज़ कर सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा रीच जो है किन पोस्ट पर आ रही है, तो उसी तरीके के कंटेंट के अकॉर्डिंग आप अपनी कंटेंट स्ट्रैटेजी जो है बनाएंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप आता है कि एक परफेक्ट कंटेंट स्ट्रैटेजी बनाना अपने Facebook पेज के लिए। अब कंटेंट स्ट्रैटेजी में कि कितने पोस्ट अपन प्रमोशनल डालेंगे, कितने पोस्ट जो हैं अपन एंटरटेनमेंट वाले डालेंगे, कितने अपन को मीम्स डालने हैं, कितनी रील्स डालनी है, कितने पोस्ट डालने हैं, ये सब आपको डिसाइड करना है। अब इसके लिए मैं आपको एक थंब रूल बताती हूँ। तो जो भी आपका निश है, चाहे आप फैशन से रिलेटेड कंटेंट बना रहे हैं, चाहे आप बना रहे हैं एजुकेशन से रिलेटेड, चाहे आपका कोई सर्विस रिलेटेड बिजनेस है, सभी के लिए ये थंब रूल आपका जो है काम करेगा एंड हर एक सोशल मीडिया के लिए ये स्ट्रैटेजी आपकी काम करेगी, जो कि हम हर क्लाइंट पे ऑलमोस्ट अप्लाई करते हैं और अच्छे रिजल्ट्स हमें मिलते हैं। तो देखिए 70% जो आपको कंटेंट डालना है अपने अकाउंट पर, वो डालना है ट्रूली फ्री वाला कंटेंट, वैल्यू वाला कंटेंट, यानी ऐसा कंटेंट जिसे कंज्यूम करके आपकी ऑडियंस को कुछ मिले। क्या मिले? या तो कुछ सीखने को मिले या फिर कुछ एंटरटेनमेंट मिले, ठीक है। जैसे अगर आप एक मेकअप आर्टिस्ट हैं तो आपने मेकअप ट्यूटोरियल बता दिया, ठीक है, how to apply lipstick, how to apply shadow, इस तरह की कुछ ट्यूटोरियल वीडियो बना दी, तो ऑडियंस ने जब ये वीडियो देखी तो उनको कुछ मिला, ऑब्वियसली बात है उनको कुछ सीखने को मिला और वो आपके पेज से जुड़ गए, ठीक है। अभी हम प्रमोशन की बात नहीं कर रहे। एजुकेशन में आपने कोई चैप्टर, जैसे मान लीजिए आप फॉर एग्जांपल आप एजुकेशन रिलेटेड कोर्सेज सेल करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप कोई आईटी कोर्सेज सेल करते हैं, तो पहले आपने ऐसा कंटेंट दिया जिसमें आप कुछ सिखा रहे हैं, आपने जैसे एक एसईओ की स्ट्रैटेजी बनाना सिखा दिया, सोशल मीडिया सिखा दिया, एक वर्डप्रेस की वेबसाइट कैसे डेवलप करें, ये मतलब फ्री का आपने उनको कंटेंट दिया, कुछ वैल्यू दी।
और जब वैल्यू दी सेवेंटी परसेंट तो फिर क्या होगा कि ऑडियंस जो है, जो लोग उसको कंज्यूम करेंगे, फ्री का कंटेंट हर कोई नई चीज़ें सीखना चाहता है, हर कोई नया कंटेंट कंज्यूम करना चाहता है। तो जब आपने उनको वैसा कंटेंट दिया तो आपके चैनल से जुड़ गए। सेम विथ जैसे मान लीजिए अगर आपका कोई प्रोडक्ट है, एक एग्जाम्पल मैं लेती हूँ कि जैसे आप फर्नीचर सेल करते हैं, ठीक है, बहुत छोटा सा एग्जाम्पल लेती हूँ, फर्नीचर का आपका बिजनेस है, तो आपने कुछ ऐसी वीडियोज़ बनाई जो कि लोगों के लिए यूजफुल है। जैसे आपने top ten design to decor your house, आपने क्या बता दिया कि ये दस डिज़ाइन हैं जो आज के टाइम में बहुत पॉपुलर चल रही हैं, जिससे आप अपना घर डेकोर कर सकते हो। कुछ आपने डीआईवाई बता दिया, ठीक है, जैसे कि अपने घर का जो लिविंग रूम है उसको कैसे डेकोरेट करें, आइडियाज़ आपने दे दिए। उसी के साथ ही फर्नीचर क्लीनिंग के ऊपर कि फर्नीचर को क्लीन कैसे करें, इस तरह की वुड को कैसे क्लीन किया जाए, what is the best way to clean this table, ठीक है। ये बहुत छोटी सी वीडियो, छोटा सा टॉपिक है, कहीं भी आप गूगल से भी सर्च करके, यूट्यूब पर सर्च करके एक वीडियो खुद बना सकते हैं कि कैसे इसको साफ किया, क्या क्या लिक्विड इस पर यूज कर सकते हैं। ऑडियंस को कुछ सीखने को मिला, जब सीखने को मिलेगा, कुछ एंटरटेनमेंट मिलेगा, तो वो आपके कंटेंट से जुड़ जाएंगे। अब जब ऑडियंस हमारे चैनल से जुड़ गई है तो अब हमें क्या करना है, अब हमें उनसे उन तक अपना प्रमोशनल कंटेंट पहुंचाना है। मतलब अब उन्हें बताना है कि हम क्या सेल करते हैं, किस बिजनेस में हम डील करते हैं, और फिर वहां से टारगेट ऑडियंस तो हमें मिल गई, अब उस ऑडियंस को हमें कन्वर्ट करवाना है, ठीक है, अपने कोर्सेज में, अपने मेकअप के कोर्सेज में, या फिर अपने फर्नीचर के प्रोडक्ट जो हैं उनको सेल करने हैं। तो इस तरह से आपको कंटेंट अपना प्लान करना है। तो सेवेंटी परसेंट कंटेंट या फिर मैं कहूँ मेजॉरिटी ऑफ कंटेंट आपका यूजफुल, वैल्यूएबल होना चाहिए कि एक ऑडियंस जब उसको देखे तो उसको लगे कि हाँ भाई मैंने कुछ सीखा, और ऐसा ही कंटेंट वायरल होता है। और जब आपकी कंटेंट स्ट्रैटेजी बन गई तो उस स्ट्रैटेजी के अकॉर्डिंग आपने कैलेंडरिंग कर ली, ये फर्स्ट को ये कंटेंट जाएगा, सेकंड को ये जाएगा, थर्ड को ये जाएगा, ऐसे आपने एक कंटेंट प्लान पूरा बना लिया। फिर कंटेंट प्लान बन गया तो फिर अब उसके अकॉर्डिंग कंटेंट बढ़िया बढ़िया बनाइए, आर्टिकल्स लिखिए, पोस्ट बनाइए, वीडियोस बनाइए, रील्स बनाइए और उसको पोस्ट करना शुरू कीजिए। ये हो गया। अब इससे आपका धीरे धीरे, नॉट एकदम से बट ग्रेजुअली आपका पेज ग्रो करने लगेगा। कुछ और तरीके जो आप यूज कर सकते हैं, Facebook पर ग्रुप्स हैं बहुत सारे, कई सारे ऐसे ग्रुप्स बने हुए हैं जो कि एक पर्टिकुलर निश से रिलेटेड हैं। जैसे मान लीजिए आप मेकअप आर्टिस्ट हैं तो मेकअप आर्टिस्ट के कई सारे ग्रुप्स होंगे, ठीक है, तो उनको जाइए, उनको ज्वाइन कीजिए, वहां पर अपने पेज का, अपने प्रोडक्ट्स का, अपने जो आपने यूजफुल कंटेंट दे रहे हो उसका प्रमोशन कीजिए। आप उसके अलावा जैसे मान लीजिए आप फर्नीचर रिलेटेड काफ़ी सारे ग्रुप्स आपको मिल जाएंगे, कैसे ग्रुप्स ढूंढने हैं, कैसे क्रिएट करने हैं, कैसे उनको ज्वाइन करना है, इसके लिए भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो प्लेलिस्ट है उसमें सारी वीडियोस मिल जाएंगी, आप ज़रूर देखिएगा। तो ऐसे ग्रुप्स ज्वाइन कीजिए और ग्रुप से क्या होगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा सेम निश के लोगों से जुड़ेंगे और उन तक अपना कंटेंट पहुंचाएंगे। उसी के साथ में फ्रिक्वेंसी के साथ में आपको पोस्ट करना है, भले आप डेली पोस्ट नहीं करो लेकिन अगर दो दिन में एक बार कंटेंट जा रहा है तो जाना चाहिए। एक मतलब परफेक्ट कंटेंट प्लानिंग बननी चाहिए।
उसी के साथ ही कोई अगर सीजन चल रहा है, जैसे क्रिसमस सीजन चल रहा है, दिवाली सीजन चल रहा है, होली सीजन चल रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग पोस्ट भी वहां जाने चाहिए। लेकिन जैसा मैंने बोला, कई लोग क्या करते हैं, सिर्फ हाँ X Y Z company limited wishes you happy Holi, सिर्फ इतना नहीं करना है आपको, आपको कुछ यूजफुल कंटेंट देना है और फिर उनको विश करना है। तो इस तरीके से आपको अपनी कंटेंट प्लानिंग करनी है कि आगे वाले को कुछ वैल्यूएबल मिले। उसी के साथ ही अगर आपका ऐसा कंटेंट है जहां पर आप लाइव इंटरेक्ट कर सकते हो तो लाइव जाओ Facebook पर, लोगों से इंटरेक्ट करो, बीच बीच में अपने प्रोडक्ट्स का जो है प्रमोशन करते जाओ, अपनी सर्विसेज का प्रमोशन करते जाओ और उनको सेल करो। उनके लिए जो एक्शन बटन है उसको काफी ईजी बनाओ। एक्शन बटन कैसे ऐड करना है अपनी प्रोफाइल पर, इसके लिए भी आपको वीडियो मिल जाएगी, तो वो वीडियो भी जरूर देखिएगा। तो Facebook ने आपके लिए बहुत सारी चीजें की हुई हैं, Facebook ने आपके लिए बहुत ही ईजी किया हुआ है प्लेटफॉर्म को, तो बस अब उसको यूज कीजिए और अपने बिजनेस को प्रमोट कीजिए। तो ये थी कुछ ऐसी टिप्स जिसका यूज करके आप अपने बिजनेस को, अपनी सर्विसेज को प्रमोट कर सकते हैं ऑन Facebook. बाकी कंप्लीट आपको Facebook सीखना है, सारी करनी है एंड you never know क्या चीज आपके लिए काम कर जाए और वो चीज ही आपके पेज को, आपके बिजनेस को बूस्ट दे जाए। तो कुछ ना कुछ सीखते रहिए और बहुत सारा ट्रायल एंड एरर आपको करना है, because आज के टाइम में चीजें जिस हिसाब से चेंज हो रही हैं, we never know कि कौन सा जो आपका कंटेंट है वो वायरल हो जाए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कीप लर्निंग।